तो हेलो गाईज कैसे हैं यहोब क्या बच्चे होंगें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास यहाँ एक रेडमी का फोन आया हुआ है और इस फोन के अंदर गाईज नो सर्विस का प्रोब्लम आ रहा है फोन के अंदर कोई भी नेट्वर्क नहीं आ रहा है तो step by step आज हम इसको रिपेर करने की कोशिस करेंगे तो चलिए गाई सबसे पहले मां आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ इसके अंदर वी आई का sim डाला हुआ है तो सबसे पहले मां आपको यहाँ पर band select करवा देता हूँ देखिए यह हमारा band है तो यहाँ पर 3G select हो और ए 4G भी select हो प्रोब्लम है गाइज या तो उसके नीचे की जो पैड वेल्यू है वो खराब हो चुके यह फिर डब्लू ट्यार ही खराब हो चुका है तो देखे गाइज यहां पर मैनुवली हमने सर्च किया तो कोई भी यहां पर नेट्रक का लिस्ट नहीं आया कोई भी नेट्रक नहीं आया इसका मतलब यह हुआ कि कहीना कहीं डब्लू ट्यार में प्रोब्लम नजर आ रही है तो चलिए फटा फट से हम इसको रिपेर करने की कोशिश करते हैं और इसके अंदर जो डब्लू ट्यार टू नाइन सिक्स वाइप लगा हुआ है उसको हम चेंज करेंगे ठीक है वि कि गाईज यह किसी टेकनी से ने मेरे पास सेंड किया है तो उन्होंने इस पे साइध काम किया भी होगा जो चलिए एक बार हम इसका पत्रा निकाल के देख लेते हैं तो देखे गाईज अगर मैं दिखाने की कोशिश करूँ तो पत्रा देखे गाईज यहां पे काफी सारा जो पत्रा है उसको उपर से कट कर ले हrए और उसके बाद डायरेक्ट इसका जो डबलू टी आर है उसको गाईज मैं चेंज गरूँँगा अब डडलू टी आर मैं डाइज देखे जमापको बता दूं कि आपके पास कोई भी नेट्रक का फोन आता है जिसमें नेट्रॉक किसी टेक्नियेशन से आता है या फिर कोई भी मार्केट से कहीं पर भी रेटन हो के आता है तो उस टाइम पर गाईज आपको उसके अंदर चाहिए किसी टेक्नियेशन भाई ने डव्लू टेर चेंज किया लेकिन ठीक से नहीं लगा उसके वजह से उस फोन के अंदर नो सर्वीस का केस बना रहता है और जब वो मेरे पास आता है तो मैं अच्छे से उसको निकालके रिवॉल करके अच्छे से डालता हूं तो फोन के अंदर न यह पता होना चाइये कि डवलूटी यार एकदम ऊके है इसमें ऊके लगा हुआ है इसलिए आपको कोई भी आपके पास फोन आता है जो रेटन हुआ है डवलूटी यार इसका चेंज करना है चाये इसमें फोन हो या डवलूटी कुछ ऐसे होते हैं जिनका RF खराब होता है तो उसको चेंज करने से जो प्रब्लम हो सोल हो जाती है और कुछ केस के अंदर guys CPU रिबोल करना पड़ता है कुछ टाइम पे पावर है उसको भी चेंज करना पड़ता है ठीक है लेकिन यहाँ पे ज्यादा जो मुझे प्रब्लम देखने को मिलती है इसलिए कोई भी आपके पास नेट्रक का फोन बनने के लिए तो आप सबसे पहले उसका जो डब्लू ट्यार है उसको चेंज करेंगे अगर बोड पे पहले से काम हुआ है तो तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डब्लू ट्यार को निकाल लिया है और अभी हम इसका जो पैड है उसको अच्छे से क्लिन करेंगे और उसके बाद गाइस हम इसको चैंज करेंगे तेखे गाइस नेट्रक का जो सेक्शन है वो काफी मतलब एक हार्ड सेक पाता कुछ फोन होते हैं जो कि हम रिपेर नहीं कर पाते आपको भी पता इसके बारे में क्योंकि नेट्रक का सेक्शन गाइज अगर किसी ने बिगाड दिया है तो उसको सौल करना काफी हार्ड होगा तो यहाँ पे गाइज जे मैं आपको बता दूँ कि नेट्रक का जो से है ठीक है और इसके अलावा गाइज आरेफी कलोक आरेफी डाटा की जो लाइन होती है उनको भी हमें जेक करना होता है तो ऐसे करके गाइज काफी सारे टी एक्स की लाइन होती है आरेक्स की लाइन होती है बैंड की जो लाइन होती है उनको हमें ट्रेसिंग करना होता है स् वो मैं आपके साथ share करने वाला हूँ इसलिए आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ओन कर लिजिए ताकि ऐसे ही आने वाले जो वीडियोज हैं उनका जो नोटिपिकेसन हैं जो आपको continue मिलता रहे है तो गाइज यहाँ पर हमने नहीं हो ठीक है कई बार ऐसा होता है कि जो कंपोनेंट हैं वो यहाँ पर निकले रहते हैं और हम यहाँ पर आज सी बगरे को चैन्ज करते लेते हैं लेकिन फिर भी फोन की जो प्रोब्लम वो सोल नहीं हो पाती यहां से गाईज इस नेटर की सेक्शन से एक चोटा सा रजि है यह लtech की सीरीट यह लगे हुएं तो उनको अगर आप निकाल भी देँगे तो प्रोब्ल होता के अज़िवा रिपार लेना है जब भी अपको एक बार क्रय लेना है और जब भी आप रिबेर करें दिस उल्डर वाइर का यूज गये तो उशल्डर भी आप ध्यान रहते तो गाइज जो component है यह चोटे component होते हैं जो उसके चिपक जाएंगे ठीक है तो उस condition में आपको ध्यान रखना होता है लेकिन एक चीज में आपको यहां पर बता दे रहा हूं कि कोई भी फून जब return होके आता है नेटर की problem में तो उसमें आपको सबसे पहले eye scan करना है और उसक के बाद आप अपनी जो tracing है उसको start करेंगे ठीक है माली जी किसी technician भाई के पास यह गया और उन्होंने मतलब डब्लू टेर चेंज किया वह अच्छे से नहीं लगा आपके पास आया आप ट्रेसिंग करने में लगे हुए हैं लेकिन उसमें problem दो डब्लू टेर में है वो ठी प्लूट्यार था उसको हमने चेंज कर दिया इसमें हमने कोई tracing भी नई किया है विदाव tracing हम ने इसको change कर दिया और उसके बाद गाईज हम देखते हैं कि इसके अंदर जो प्रॉब्लम हो सोल हुई है या फिर नहीं हुई तो गाईज आज का ये वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन को प्रेस जुरूर कर लेना और आने वाले वीडियो आपको किस टोपिक पर चाहिए कमेंट सेक्शन के अंदर जुरूर बताना जिस सेक्शन में आपको प्रॉब्लम आ रही है उसके बारे में कमेंट सेक्शन में बताना आने वाले वीडियो के अंदर में आपको कावर करने की कोशिश करूँगा जो भी पे गाईज हमारा जो phone है वो हम पे on हो रहा है और अभी on हो चुकह है और finally इसके अंदर आगर आप देखेंगे तो natov की भी हम पे फुल आ चुक है अगर मैं दिखाने की कोशिस करूं तो देखे का नेट fatto ministry अपे follow आ चुका है और पहले से उनका नोटिपी किस्तिन आपको कंटिनू मिलता रहे